हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए आलू भुना चाट की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। ये इतनी स्पाइसी और चटपटी बनती है कि इसका स्वाद आप भुला नहीं पाएंगे। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है, बनाना शुरू करते हैं। तो आलू की चाट बनाने के लिए मैं यहाँ पर 500 ग्राम बड़े साइज़ के आलू ली हूँ। आलू को उबालने से पहले मैंने आलू को अच्छे से धो लिया है। अब एक प्रेशर कुकर लेंगे और सारे आलू को हम इसमें डाल देंगे। अब इसमें हम पानी उतना ही डालेंगे ताकि आलू हमारा अच्छे से डूब जाए। अब कुकर के ढक्कन को लगाकर हम इसे हाई फ्लेम पर एक सीटी आने देंगे। एक सीटी जब लग जाए, एक सीटी लगने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसे अपने आप ठंडा होने देंगे। तो एक सीटी हमारा लग गया है। अब गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और कुकर को हम अपने आप ठंडा होने देते हैं। जब तक हमारा कुकर ठंडा हो रहा है तब तक इसके लिए हम मसाले बना लेते हैं। तो इसके लिए गैस पर मैंने एक पैन को चढ़ा दिया है। अब इसमें हम डेढ़ चम्मच साबुत धनिया डालेंगे, एक चम्मच साबुत जीरा, दो सूखी मिर्च, यहाँ मैं दो लौंग डाल रही हूँ, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का और थोड़ी सी काली मिर्च। इसे हम इस तरह से हल्का चलाते हुए भून लेंगे। इसे हम धीमी आंच पर ही भूनेंगे। इसमें से जब तक एक अच्छी सी खुशबू ना आ जाए तब तक इसे हम भून लेते हैं। तो देख सकते हैं मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम अच्छे से ठंडा कर लेते हैं। तो मसाला हमारा ठंडा हो चुका है। अब एक मिक्सर ग्राइंडर लेंगे और मसाले को डालकर इसे हम दरदरा पीस लेते हैं। तो मसाले को मैंने दरदरा पीस लिया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो आलू हमारा ठंडा हो चुका है। आलू के ऊपर के छिलके को हम निकाल देंगे। तो इस तरीके से हम सारे आलू के छील लेते हैं। तो आलू को मैंने छील लिया है। अब चाकू से हम इसके बड़े-बड़े पीस में कट कर लेते हैं। आलू को थोड़ा बड़ा ही काटेंगे क्योंकि जब इसे हम फ्राई करेंगे तो ये छोटे हो जाएंगे। तो सारे आलू को मैंने काट के एक प्लेट में रख लिया है। इधर गैस पर मैंने तेल को आगे ही गर्म करने के लिए चढ़ा दिया था और तेल को मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म किया है। मैं यहाँ पर सरसों का तेल ले रही हूँ। आप जो भी तेल खाना पसंद करते हो उसमें इसे आप फ्राई कर सकते हैं। तेल मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि मैं इसे डीप फ्राई करूँगी। तो एक एक आलू करके हम इसे तेल में डाल देंगे और इसे हम हाई फ्लेम पर एकदम करारा होने तक तलेंगे। इसे हम उलटते पलटते अच्छे से चलाते हुए एकदम क्रिस्पी होने तक पका लेंगे।
इसे भुनने में थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन इसे हमें एकदम क्रिस्पी भुनना है। तो देख सकते हैं आलू हमारा एकदम क्रिस्पी हो गया है। इसी तरीके से हमें आलू को भुनना है। तो ये हमारा अच्छे से भुन गया है, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। बाकी जो मैंने आलू को काट कर रखा है उसे भी हम इसी तरह से भून लेते हैं। तो देख सकते हैं आलू का कलर कितना सुंदर आया है, इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देख सकते हैं सारे आलू को मैंने भूनकर एक प्लेट में निकाल लिया है। तो देख सकते हैं आलू को मैंने एकदम क्रिस्पी होने तक भुना है। अब सारे आलू को हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी सफ़ेद नमक डालेंगे, थोड़ा सा काला नमक। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच Chat masala डालेंगे। Chat masala ना हो तो आप नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अब जो मैंने मसाले बना कर रखे थे उसे हम एक से डेढ़ चम्मच इसमें डालेंगे। ज़रूरत पड़ेगी तो और मसाले डालेंगे।
अब इसमें आधा छोटा चम्मच हम Chilli Flakes डालेंगे।
तो सूखे मसाले जो मैंने डाले हैं, आलू को हम इस तरह से टोस्ट करते हुए सारे मसाले को इसमें मिक्स कर लेते हैं ताकि आलू के ऊपर में मसाले अच्छे से लग जाए। अब इस आलू की चाट को और भी चटपटा बनाने के लिए मैं यहाँ इमली की खट्टी मीठी चटनी ली हूँ। तो इसमें हम चार से पाँच चम्मच इमली की खट्टी मीठी चटनी मिक्स करेंगे। इससे ये आलू की चाट जो है खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो इसे हम चारों तरफ से इस तरह से डालेंगे और इसे हम फिर से टोस्ट करते हुए इसे मिक्स करेंगे ताकि इमली की खट्टी मीठी चटनी और मसाले आलू के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। तो मैंने इसे टोस्ट करते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इस पर हम थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। देखते ही मुंह में पानी आ जाएगी, इतने सुंदर लग रहे हैं। तो ये हमारा बनकर तैयार है, इसे हम प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो लीजिए हमारा आलू भुना चाट बनकर तैयार है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। जो मैंने मसाले भून कर डाले हैं उसका टेस्ट तो इसमें बहुत ही अच्छा आता है। उम्मीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार है तो Subscribe जरूर से कीजिएगा। फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में इसे शेयर जरूर से कीजिएगा। Thanks for watching.